नमस्कार दोस्तों, tricky guru amitgupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए railway group d और ntpc परीक्षा के लिए अत्यंत उपयोगी संविधान के कुछ ऐसे प्रश्नों को लेकर आया हूं जो कि रेलवे की विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। इसमें पहला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो जवाब बहुत ही आसान है, सभी लोग जानते होंगे। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि लगातार दो बार इस पद पर थे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय कौन करता है? प्रश्न में ये पूछा जा रहा है कि राष्ट्रपति के चुनाव में यदि कोई विवाद हो जाता है तो इसका निर्णय कौन करता है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए, सर्वोच्च न्यायालय। आपको ये याद रखना है कि अगर बाई चांस विकल्प में दे देता है निर्वाचन आयोग, तो आपको निर्वाचन आयोग को टिक नहीं करना है, क्योंकि राष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचन आयोग ही कराता है, लेकिन अगर कोई विवाद हो जाता है तो उस विवाद को सर्वोच्च न्यायालय सुलझाता है। निम्नलिखित में से कौन सा आपातकाल राष्ट्रपति द्वारा स्वयं ही घोषित किया जा सकता है? तो आप सभी विकल्प पढ़ लीजिए। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, कोई नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति जो होता है प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के परामर्श से ही हर काम करता है। राष्ट्रपति का अभिभाषण तैयार किया जाता है किसके द्वारा? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, प्रधानमंत्री और उनके मंत्रिमंडल द्वारा। इसीलिए कहा जाता है कि राष्ट्रपति का जो अभिभाषण होता है सत्तावादी दल का एक एजेंडा हो जाता है। इसमें सत्तावादी पार्टियां अपने, अपने विकास कार्यों को ही गिनाती हैं। युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए, राष्ट्रपति। किसी भी विधि के लिए सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार किसको है? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श मांग सकता है राष्ट्रपति, लेकिन उस परामर्श को देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश बाध्य नहीं है। निम्नलिखित में से किसने भारत के कार्यकारी राष्ट्रपति के रूप में कार्यभार संभाला? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी लोगों ने। भारत के राष्ट्रपति द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं किया जाता है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प ए में है संसद के सामने बजट रखवाना, तो ये राष्ट्रपति का कार्य है ही। राज्यसभा को विघटित करना राष्ट्रपति का कार्य नहीं है, क्योंकि राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ये कभी विघटित नहीं होती है, बल्कि इसके <clears throat> सदस्यों का कार्यकाल छः साल होता है और राज्यसभा का काल अनंत काल तक होता है, यानी ये एक अस्थायी सदन है, कभी विघटित नहीं होती। निम्न में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती? राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता? तो लोकसभा अध्यक्ष। पहला ही आंसर ए सही है, क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के सांसद ही बहुमत से करते हैं।
निम्नलिखित में से किसे राष्ट्रपति नियुक्त नहीं करता? प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति नियुक्त करता है। उपराष्ट्रपति का तो चुनाव होता है, उपराष्ट्रपति की नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा बी, राष्ट्रपति। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। निम्न में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? आप हमेशा प्रश्न में परिक्षाहाल में नहीं और हाँ पर, यानी कि नहीं पर विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, नहीं तो इसके कारण भी एक दो प्रश्न गलत हो जाते हैं। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा फिर से वही प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति लोकसभा के सदस्यों के द्वारा ही बहुमत से की जाती है। भारत का राष्ट्रपति सदस्य है किसका? तो भारत का राष्ट्रपति न लोकसभा का सदस्य हो सकता है, न राज्यसभा का सदस्य होता है, न किसी विधानसभा का। हाँ, राष्ट्रपति जो होता है वो लोकसभा के सदस्य रखने की योग्यता को धारित करना चाहिए, यानी लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता उसके पास होनी चाहिए। तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। राष्ट्रपति किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। राष्ट्रपति लोकसभा में किस समुदाय के बीच से दो लोगों को मनोनीत करता है? तो दो, हमारा आंसर हो जाएगा सी, एंग्लो इंडियन। निम्नांकित में से किस अधिकारी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, राज्यों के राज्यपाल। एक तरह से आप दिमाग में हमेशा ये रखिए कि राष्ट्रपति अपने 99% कार्यों को प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के परामर्श से ही करता है। देखिए, इसमें हमारा आंसर गलत था, इसमें हमारा आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। भारत के मुख्य न्यायाधीश की भी नियुक्ति राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के ही सलाह से करता है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति भी राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के सहयोग से करता है और राज्यों के राज्यपाल की भी। तो इसमें हमारा आंसर होगा डी, उपयुक्त सभी, क्योंकि राष्ट्रपति 99% जो भी कार्य करता है वो प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के परामर्श से ही करता है, इसीलिए राष्ट्रपति नाम मात्र का है भारत में। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार को इनमें से किसकी योग्यता का होना अनिवार्य है? तो राष्ट्रपति में लोकसभा के सदस्य होने की योग्यता होनी चाहिए। इसमें हमारा आंसर हो जाएगा ए। राष्ट्रपति स्वरूप की सरकार का निष्पादन निम्नांक निम्नलिखित किस देश में सर्वोत्तम है? तो राष्ट्रपति सर्वाधिक शक्तिशाली है, हमारा आंसर हो जाएगा ए, संयुक्त राज्य अमेरिका का। इनमें से कौन सी शक्ति राष्ट्रपति को है लेकिन राज्य के राज्यपाल को नहीं है? राष्ट्रपति की छाया के रूप में ही राज्यपाल होता है। जिस तरह से केंद्र में राष्ट्रपति होता है, राज्यों में राज्यपाल होता है। जिस तरह से केंद्र में प्रधानमंत्री होता है, राज्यों में मुख्यमंत्री होता है। जिस तरह से केंद्र में लोकसभा होता है, राज्यों में विधानसभा होता है। जिस तरह से केंद्र में राज्यसभा होता है, उसी तरह से राज्यों में विधान परिषद होता है कुछ राज्यों में।
तो कौन सी ऐसी शक्ति जो राष्ट्रपति को तो प्राप्त है लेकिन राज्यपाल को प्राप्त नहीं है? तो ए मृत्यु की सजा की माफी, तो ये केवल राष्ट्रपति को प्राप्त है, राज्यपाल को प्राप्त नहीं है। राजनयिक शक्ति, ये भी केवल राष्ट्रपति को प्राप्त है, राज्यपाल को प्राप्त नहीं है। तीन में लिखा है राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक पर निषेधाधिकार का प्रयोग, तो ये वाला अधिकार राज्यपाल और राष्ट्रपति दोनों को ही प्राप्त है। चौथा में लिखा है आपातकाल की घोषणा, तो ये भी ऐसा अधिकार है जो केवल राष्ट्रपति को ही प्राप्त है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा एक तीन चार, अर्थात एक दो चार, अर्थात की आंसर हो जाएगा डी। बी। राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट और लल्लनटाप प्रश्न है ये, बहुत बार सैकड़ों बार परीक्षाओं में, सभी लगभग परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। इसमें आप आंसर हो जाएगा ए बारह, जो किसी न किसी समाज, समाज कार्य, साहित्य, कला, किसी न किसी क्षेत्र में विशेष योग्यता धारित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें ए विकल्प में लिखा है भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है, तो यही कथन सही हमें मिल गया, यानी हमारा आंसर है ए। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल है, तो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पांच वर्ष है, याद रखिएगा। राज्यसभा का सभापति होता है, पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह साल होता है, जबकि राज्यसभा का अध्यक्ष अर्थात उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पांच ही वर्ष होता है। उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के लिए संकल्प किसके द्वारा पेश किया जाता है? तो याद रखिएगा, उपराष्ट्रपति को पद से अगर हटाना है तो इसकी शुरुआत केवल राज्यसभा से ही की जा सकती है। और यदि बात राष्ट्रपति की की जाए तो राष्ट्रपति की जो महाभियोग वाली प्रक्रिया है वो लोकसभा या राज्यसभा कहीं से शुरुआत की जा सकती है, लेकिन उपराष्ट्रपति को पद से हटाना है तो ये प्रक्रिया केवल राज्यसभा से ही शुरू की जाएगी। उसके बाद लोकसभा में इसको लाया जाएगा और दोनों के कहने पर ही राष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकेगा। आंसर हो जाएगा ए। राज्यसभा का चेयरमैन यानी कि राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? तो ए में लिखा है का चुनाव राज, राज्यसभा का चेयरमैन का चुनाव राज्यसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। बी में लिखा है कि चुनाव संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों द्वारा किया जाता है। तो हमारा यही आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि राज्यसभा के चेयरमैन अर्थात कि उपराष्ट्रपति की बात की जाए तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा राज्यसभा के सदस्य हिस्सा लेते हैं। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।